आज हम पढ़ेंगे लेसन नाइन, साक्षी पहुँची चाँद पर। साक्षी को कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता था। वह सोने से पहले रोज एक कहानी सुनती थी। एक दिन वह खिड़की से चाँद को निहार रही थी। चाँद को देखकर वह बहुत प्रसन्न हुई। तभी वहाँ माँ आ गई और बोली, साक्षी बेटी, अब बहुत देर हो गई है, चलो सो जाओ। साक्षी बोली, नहीं माँ, अभी थोड़ी देर में सो जाऊंगी। देखो ना कितना सुंदर है चाँद, बिल्कुल गोल और चमकीला। माँ बोली, हाँ बेटी, आज पूर्णमासी है, इसलिए तुम्हें चाँद गोल रुपहला दिखाई दे रहा है। साक्षी ने कहा, हाँ माँ, आज हमारी कक्षा में भी अध्यापिका ने चाँद के बारे में पढ़ाया था, मुझे बहुत मज़ा आया। माँ, मैं भी चाँद पर जाना चाहती हूँ। बेटी माँ बोली, हाँ हाँ बेटी, यदि तुम मन लगाकर पढ़ाई करोगी तो अवश्य ही अपने इरादे में सफल हो जाओगी। सच माँ? साक्षी ने उत्साह से पूछा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, माँ ने उसके सिर पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा। साक्षी खुशी खुशी माँ की गोद में सिर रखकर लेट गई। उसने बहुत देर तक माँ से चाँद और सितारों की कहानी भी सुनी। कहानी सुनते सुनते उसे नींद आ गई और वह सपनों की दुनिया में खो गई। उसके सामने रंगों के दायरे बनने लगे, खूब सारे रंग, लाल, पीले और नीले। तभी उसकी बाहों से कोई चीज़ आकर टकराई। साक्षी ने देखा कि वह एक विशेष पोशाक थी जिसे चंद्र यात्री पहनते थे। उसने जल्दी से वह पोशाक पहन ली। पास में ही एक चंद्रयान खड़ा था। उसमें से एक सीढ़ी निक, निकली तो साक्षी ने सीढ़ी में सीढ़ी से उसमें प्रवेश किया। तभी यान में जोर से आवाज़ हुई, घर घर, और यान चाँद की ओर उड़ने लगा। रास्ते में उसने देखा कि चाँद बड़ी शान से चमक रहा था। वह अपनी दूधिया चांदनी से धरती पर प्रकाश कर रहा था। साक्षी को चंद्रमा के ठंडे ठंडे प्रकाश में नीले रंग की धरती बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही थी। कुछ ही देर में चंद्रयान चंद्रमा पर पहुँच गया। यान के रुकते ही सीढ़ी बाहर निकली। साक्षी सीढ़ी से उतरकर चंद्रमा की सतह पर पहुँच गई।
जैसे ही साक्षी ने चंद्रमा की धरती पर कदम रखा तो वह हैरान रह गई। उसने देखा कि वहाँ तो बिल्कुल अंधेरा है। तभी उसे याद आया कि उसकी विज्ञान अध्यापिका ने बताया था कि चंद्रमा का अपना प्रकाश नहीं है, वह तो सूर्य के प्रकाश से ही चमचमाता है। फिर वह थोड़ा आगे चली तो वहाँ उसे खूब सारे गड्ढे दिखाई दिए। चाँद पर ना पेड़ पौधे हैं, ना पशु पक्षी। वहाँ तो धरती, वहाँ की धरती उबड़ खाबड़ थी। वीरान चाँद को देखकर साक्षी आश्चर्यचकित थी। इतने में उसे एक भारी आवाज़ सुनाई दी, कौन हो तुम? आवाज़ सुनकर साक्षी डर गई। फिर संभलते हुए बोली, मैं साक्षी हूँ, आप कौन हैं? मैं चंद्रमा हूँ। मुझे देखकर सभी प्रसन्न होते हैं। बच्चे मुझे चंदा मामा कहकर पुकारते हैं। तुम धरती के कौन से भाग से आई हो? क्या तुम मुझे वहाँ के बारे में बता सकती हो? उसने कहा। साक्षी बोली, हाँ हाँ, क्यों नहीं। मेरा संबंध भारत से है। हमारी धरती बहुत ही सुंदर है। चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है। कहीं ऊँचे ऊँचे पर्वत हैं तो कहीं बड़े बड़े समुद्र। चंद्रमा बड़े गौर से साक्षी की बातें सुन रहा था। तो क्या आप मुझे अपने बारे में कुछ बताएँगे? साक्षी ने पूछा। चंद्रमा बोला, मैं एक उपग्रह हूँ। पृथ्वी के चक्कर चारों ओर लगाता हूँ। मेरी दूरी पृथ्वी से लगभग चार लाख किलोमीटर है। जानती हो सबसे पहले मेरी धरती पर किसने कदम रखा था? साक्षी ने कहा, नहीं। चंद्रमा ने बताया, सबसे पहले मेरी धरती पर 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को अमेरिका के नील आर्मस्ट्रांग, एडविन ऑल्ड्रिन और कॉलिंस ने कदम रखा था। यहाँ से जब उन्होंने पृथ्वी को देखा तो वे खुशी से उछल पड़े। साक्षी बोली, चंदा मामा, यहाँ आकर हर चीज़ हल्की क्यों हो जाती है? चंद्रमा ने कहा, क्योंकि यहाँ गुरुत्वाकर्षण शक्ति बहुत कम है, जिसके कारण यदि हम किसी को एक हाथ से उठाना चाहें तो आसानी से उठा सकते हैं।
साक्षी को चंद्रमा की बातें सुनकर बहुत अच्छा लगा, परंतु अब उसे घर की याद आने लगी। वह यान के पास गई और उसमें बैठ गई। एक ज़ोर से गड़गड़ाहट हुई और साक्षी को झटका लगा। घबराहट से उसकी आंख खुल गई। वह बिस्तर से उठी। अरे, मैं तो सपना देख रही थी। तब तक माँ भी उसके पास आ गई। साक्षी ने अपना सपना माँ को बताया। माँ ने साक्षी को प्यार किया और कहा, बेटी, निस्संदेह यह सपना था, पर मुझे विश्वास है कि यदि तुम इसी प्रकार मन लगाकर पढ़ाई करती रही तो तुम्हारा चांद जाने का सपना अवश्य ही साकार होगा। Thank you for watching. Please please like, share and subscribe my channel.